हालो गाइस स्वागत है मेरे चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर प्रिजेश अब हम करने जा रहे हैं 74 सम 73 सम्स आप तक हम कर लिए हैं और मैं उम्मीद कर रहा हूं को सारे सम समझ में आ गए होंगे सो करते हैं 74 सम और इस्ट्री मार्क्स के प्लेइलीश्ट का है सो 74 सम 4 त्री मार्क्स यार एड़ काम्स यहां पर आपको एम्बैंक मेंट की बात कर रहे हैं लोग एम्बैंक मेंट मतलब सब को समझ में आ जाएगा अभी वो बोल रहा है कि वैल ओफ दामेटर 4 मिटर वैल ऑफ आपको डायमेटर दिया हुआ है फोर मीटर और आपको इसकी हाइड दी गई है 21 मीटर आए समझे वो बोल रहा है कि अर्थ टेकन आउट आउट अफ इस बीन आउड अरॉंड इट इन दी शेप ऑफ सर्कुलर रहें तो मतलब यह जो इसके अंदर जो मट्टी है ना उसको निकाल के बाहर स्प्रेड किया गया है अब वो स्प्रेड करने पर एक एम्बैंक्मेंट बनता है जिसको इस तरह से दिखा जाता है यह ऐसा होता है एक सिलिंड डिकल ऐसा शेप का एक बनता है अब कोई भी चीज़ हेसा अगर अब या ऋप व्यू से देखोंगे ना या एम्बैंक्मेंट का जो है सेरकुलर सेक्षन ना यह से बता है नो आप का ओसा दिखेगत इसे मे इसमीन क्या बुलाए क्या से शेप सर्कूलर ring of width, यह जो embankment है ना, यह circular ring के form में है, इसका width जो ही, width मतलब बता ही है, 3 meter, ठीक है, तो obviously यहाँ पे भी 3 meter ही होने आला है, समझ में आ रहे हैं, और fight the height of embankment, अब यहाँ पे ना height अपून आजिम करते हैं, ह, समझ रहा है बात का आपको, अब बात बता हो, अगर मैं पूरे embank की बात करो, in fact, मैं पूरा को पूरा सल्कुलर सेक्शन की बात करो, यह पूरे सेक्शन की बात करो, यह पूरा को पूरा, कितना होगा, इसका diameter कितना बनेगा, 4, 5, 6, 7, 7, 7, और 3, 10, यह पूरा को पूरा 10 meter बनेगा, 7, 7, अगर मैं इसकी बात करो, खाली यह बीच वाले की बात कर दो तो यह कितना बनेगा 4 meter समझ रहा है so find the height of embankment अभी एक बात बताओ इसको करना कैसे देखे सबसे पहले मुझे यह बताओ जो भी मिट्टी यहां से बाहर निकलेगी यहां से जो भी मिट्टी बाहर निकलेगी उसका volume और यह particular well का volume सेम होने वाले समझ रहा है इसका मतलब क्या यह जो embankment जो shaded है ना मैं जो आपको shaded वाला बता रहा हूं यह जो मिट्टी है ठीक है यह जो मिट्टी है यह actually volume होगा इसके equal और यह मिट्टी का volume कैसे आएगा मिट्टी का volume ऐसा आएगा कि आप पूरा को पूरा इस embankment का circular यह section पूरा consider करो ठीक है ना इस पाइसे ठीक है चलो देखते हैं करते हैं आपने सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे लेट हाइट आफ मेंक्मेंट भी एच हाइट आफ किसके बाद और तो रही therefore volume of volume of earth removed समझ रहा आपको volume of earth removed is equal to volume of well volume of cylindrical well cylindrical well आ रहा है समझ में अब volume of earth क्या होता है so therefore volume of earth क्या होता है volume of earth removed it is equal to volume of entire circular embankment स्टीक है minus volume of यह काम करें यह वाला ना इसको dotted से करते हैं इसको dotted से लिखता हो मैं volume of section in dotted form समझ में आ रहा है आपके understanding के लिए मैंने लिखा है so volume of earth removed क्या हो जाएगा this is equal to volume of entire circular embankment मतलब क्या आपका हो जाएगा πr square h πr square h what is r इसका आधा πr square h h क्या होता है बढ़ी obviously इसका height h आज रहा है समझ में उसमें समें-स करना पाड़ेगा πr square h किसका बीच वालेका πr इसका radius क्या होगा 2 square h आज रहा है समझ में So this is equal to 25 pi h minus 4 pi h. This is equal to 21 pi h. Easy. और वो भी volume है, this is meter cube. So therefore, therefore, ये वाला लिखता हम रो. 21, therefore 21 pi h is equal to volume of cylindrical weld. Volume of cylindrical weld क्या है? By volume of cylindrical weld है, pi r square. इस बार h लिया जाएगा, ये फूरा. 21. Easy. So therefore, ये वो जाएगा 21 pi h equal to 4 pi into 21. 21 यहाँ से कट गया. Pi pi कट गया. So therefore, h is equal to 4 meters. h equal to 4 meters. So therefore, अब क्या बोलेगे? Therefore, Height of embankment equal to 4 meters. Easy. बहुत easy है. So I hope, आपको ये समझ में आयोगा explanation. जो भी doubt होगा, communicate करेगा है, try करोंगा, आपको doubt solve करेगा. मिलते हैं अगले वीडियो में. जहाँ पे हम करेंगा 75th slum. और meanwhile, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखेगा, शेर करके रखेगा मेरा ये वीडियो भी लोग को. ठीक है न? और हाँ, नोटिफिकेशन बेल जोड़ दबाके रखेगा, ताक कि मेरे फीटेर वीडियो को नोटिफिकेशन आम को मिलता रहे. साथ ही साथ आप मुझे फेजबूपे भी फॉलो कर सकते हैं. थैंक्स लोट फर वाचिंग दू टेक केर अफ यहॉसल्व, बाबाए!